नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताया जाएगा भूमिगत केबल अर्थात Underground Cable से संबंधित क्वेश्चन। दोस्तों ये जो Underground Cable का जो चैप्टर है ये 4th समेस्टर का क्वेश्चन है और 4th समेस्टर के चैप्टर में ये है भूमिगत केबल एक चैप्टर, जिससे हम आपको 25 क्वेश्चन इसमें प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें हर क्वेश्चन जो परीक्षाओं में पूछने लायक है ये क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे भी जा सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आपसे कि ये आप वीडियो अंत तक देखेंगे। और यदि आप हमारे वीडियो नए देख रहे हैं तो आपको बता देना चाहता हूं कि हमारे जो यूट्यूब चैनल है उस पर आपको आईटीआई से संबंधित, चाहे वो प्रथम समेस्टर का हो, चाहे 4th समेस्टर का हो या सेकेंड या थर्ड का हो, ऐसे क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाते हैं जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए होंगे और यदि आप आईटीआई कर रहे होंगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को प्रेस करेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं बिना समय गवाए क्वेश्चन नंबर 1 पे। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 दिया है कि किसी उद्योगशाला के मुख्यतः 3 फेज लोड तथा सीमित प्रकाश लोड के लिए प्रयुक्त केबल रिक्त स्थान है प्रकार का होना चाहिए। देखिए ये क्वेश्चन जो आपसे पूछ रहा है ये इस तरह पूछ रहा है कि किसी उद्योगशाला में जो मुख्यतः 3 लोड अर्थात जो 3 लोड पे है और उसमें सीमित प्रकाश लोड के प्रयुक्त केबल प्रकार का होना चाहिए, अर्थात किस प्रकार का उसमें केबल प्रयोग होना चाहिए। ठीक है, तो आप ऑप्शन स्वयं देख लीजिएगा, ऑप्शन बताने लगेंगे तो काफ़ी समय लगेगा और वीडियो काफ़ी लंबा भी बन जाएगा। ठीक है, तो इसमें आपको ऑप्शन जो सही होगा ये ऑप्शन नंबर डी सही होगा, 3.5 करोड़। ठीक है, तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि भूमिगत प्रकार के केबल में जालीदार कवच लगाने का उद्देश्य है। ठीक है, तो इसमें जो जालीदार कवच होता है वो किस लिए लगाया जाता है, इसमें पूछने का क्वेश्चन पूछने का ये मतलब है। ठीक है, तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर सी दिया है, आंतरिक आघात से सुरक्षा। ठीक है, अर्थात बाहरी आघात से सुरक्षा के लिए ये जालीदार कवच लगाने का उद्देश्य है। ठीक है, तो हमारा राइट आंसर ये ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि बेल्टेड केबल और एसआई केबल में मुख्य अंतर यह है कि एसएल केबल में, ठीक है, देखिए क्वेश्चन कुछ बोलने में गलती हो गया है। देखिए क्वेश्चन है कि बेल्टेड केबल और एसएल केबल में मुख्य अंतर यह है कि एसएल केबल में, अब ये ऑप्शन आपको जो दिया है ये उसका पूरा जो क्वेश्चन है इसका पूरा आंसर इसमें दिया गया है। ठीक है, तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर जो ए दिया है, प्रत्येक कोड पर धात्विक कवच होता है। ठीक है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, अर्थात इसका option number A right answer होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि 11 के बी एच टी केबल को भूमि में रिक्त स्थान है गहराई पर स्थापित किया जाता है, ठीक है। तो कि, कितने मीटर तक गहराई पर उसको स्थापित किया जाएगा, इसमें क्वेश्चन पूछने का ये मतलब है, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर जो बी दिया है जीरो दशमलव नौ मीटर, तो ये हमारा option number B right answer होगा, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि छाछठ किलो वोल्ट भूमिगत लाइन में प्रयोग किए जाने वाला केबल है। केबल का नाम आपको दे दिया है L T cable, H T cable और एस टी केबल और ई एच टी केबल, ठीक है। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर डी अर्थात ई एच टी केबल इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। भूमिगत लाइन में प्रयोग किए जाने वाला जो केबल है वो ई एच टी केबल है। दोस्तों ये जो क्वेश्चन आपको बता रहे हैं ये क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे गए हैं और हमें आशा है कि ये क्वेश्चन अगली की परीक्षाओं में ऐसे क्वेश्चन आपको पूछे भी जाएंगे जो 4th समेस्टर का एग्जाम होने वाला है ये, ठीक है। तो इसमें जो राइट आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि भूमिगत केबल में भूमि की नमी के प्रवेश को रोकने के लिए केबल में रिक्त स्थान है परत चढ़ाई जाती है। तो ये क्वेश्चन पूछने का मतलब ये है कि जो भूमिगत केबल होता है उसमें भूमि की जो नमी में होता है उसको रोकने के लिए उस जो परत चढ़ाई जाती है उसके हम कौन सी परत के नाम से जानते हैं, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन दिया है जूट, वार्निश युक्त कागज और सी ऑप्शन है शीशा या एल्यूमिनियम और डी ऑप्शन दे दिया है कि आर्मरिंग, ठीक है। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर जो ए दिया है, सॉरी जो ऑप्शन नंबर सी दिया है, सी दिया है शीशा एल्यूमिनियम, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ये सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि तीन सही एक बटा दो कोर केबल में, ठीक है। तो ऑप्शन आप देख लीजिए, ऑप्शन दिया है कि केवल तीन पर तीन कोर होती है और ये एस बी ऑप्शन दिया है कि चार कोर होती है परंतु एक कोर की मोटाई कम होती है और सी ऑप्शन दे दिया है कि तीन कोर होती है, अधिक धात्विक आवरण को न्यूट्रल हेतु प्रयोग किया जाता है और डी आपका ऑप्शन दे दिया उपयुक्त सभी कथन न-, सही है, ठीक है। तो इसमें आपका जो ऑप्शन नंबर जो दिया है ये बी वाला ऑप्शन, ये ऑप्शन आपका सही होगा। चार कोर होती है परंतु एक कोर की मोटाई कम होती है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सड़क के किनारे किनारे केबल बिछाने के लिए एक खाई खोदी जाती है जिसकी अनुप्रस्थ काट होती है। ये पूछ रहा है कि जो अ-, उसकी अनुप्रस्थ काट होती है वो कितने मीटर तक होती है, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन आपका दिया है ऑप्शन नंबर ए अर्थात एक मीटर गुणे जीरो दशमलव पाँच मीटर तक होती है, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि भूमिगत लाइन रिक्त स्थान है के लिए सुरक्षित होती है। ऑप्शन आपके सामने है, देख लीजिए। इसमें जो आपका राइट आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर जो डी दिया है, ये सभी जीवों अर्थात केवल मनुष्यों, बी केवल पशुओं और सी ऑप्शन दे दिया केवल पक्षियों और डी सभी जीवों के लिए। ठीक है, तो भूमिगत लाइन सभी जीवों के लिए सुरक्षित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि P I L C S A T cable में चालक तार पर सर्वप्रथम चढ़ाए जाने वाला अचालक आवरण का नाम पूछा है, तो ये खाली स्थान है का होता है। ठीक है, तो ऑप्शन है वार्निश युक्त कागज और बी है रबर और सी ऑप्शन दे दिया कि पीवीसी और डी दे दिया है जूट। ठीक, तो जो आवरण चढ़ाया जाता है उसका नाम पूछा है कि वो कौन सा आवरण होता है। ठीक है, तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर ए अर्थात वार्निश युक्त कागज का परत होता है। ठीक है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उपयोग किए गए विद्युत रोधी के आधार पर केबल का प्रकार नहीं है। ठीक है, ऑप्शन है खनिज विद्युत रोधी केबल और बी है रबर प्रतिरोधी केबल और सी ऑप्शन है गैस प्रतिरोधी केबल और डी ऑप्शन है कागज विद्युत रोधी केबल। ठीक है, तो इसमें जो आपका सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर सी अर्थात गैस विद्युत रोधी केबल, तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि लो टेंशन केबल को किस वोल्टेज परास तक उपयोग किया जा सकता है। तो ये लो वोल्टेज की बात पूछ रहा है, सॉरी लो टेंशन केबल को किस वोल्टेज अर्थात जो लो टेंशन केबल है उसको किस वोल्टेज परास का उपयोग किया जा सकता है। तो ऑप्शन आपके सामने है 500 वोल्ट और 4600 वोल्ट और 1000 वोल्ट दिया है और ये बानवे सौ वोल्ट दिया है। ठीक है, तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर जो इसका दिया है ये सी वाला ऑप्शन, ये 1000 वोल्ट तक, तो ये हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि स्क्रीड केबल को किस वोल्टता हेतु प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन आपके सामने है तैंतीस के बी से सॉरी तैंतीस वोल्ट से तैंतीस के बी और बी ऑप्शन है तैंतीस वोल्ट से छाछठ के बी और सी है तैंतीस के बी से छाछठ के बी और डी ऑप्शन है ये सभी। तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर सी अर्थात तैंतीस के बी से छाछठ के बी तक, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि केबल की स्थिति फिक्स करने के लिए ट्रिपिंग को रिक्त स्थान है से भरकर दबा दिया जाता है। ऑप्शन है आपके सामने ये ए ऑप्शन, बी, सी और डी, और इसमें आपका जो सही आंसर आएगा ये ऑप्शन नंबर बी अर्थात बिटुमन, तो ये हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि केबल को आंतरिक अनुसान अनुकसान से बचाने के लिए प्रयुक्त प्रक्रिया है। ऑप्शन आपके सामने है ए ऑप्शन, बी और सी और डी, और इसमें आपका जो सही ऑप्शन आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर ए अर्थात वेल्डिंग। ठीक है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, केबलों में केबलों के विद्युत रोधन में प्रयुक्त पेपर है। ऑप्शन है इंसुलेशन पेपर और बी है एच परारूपी पेपर और सी है इम्प्रेगनेटेड पेपर और डी है ये सभी। ठीक, तो इसमें आपका जो सही हो जाएगा ऑप्शन, ये ऑप्शन नंबर जो दिया है ये सी वाला, ये इम्प्रेगनेटेड पेपर, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गैस पूरित केबल निम्न में से किस प्रकार की केबल है? ऑप्शन आपके सामने है वेल्टेड केबल, स्क्रेल्ड केबल और दाब केबल और इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर सी अर्थात दाब केबल, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि ठोस प्रणाली में निम्न में से कौन सी केबल उपयोग में ली जाती है? ऑप्शन आपके सामने है लेड आवरण केबल और बी है सीसा आवरण केबल और सी ऑप्शन है बिटुमन आवरण केबल और डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी अर्थात सीसा आवरण केबल, तो ये हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केबल में रिक्त स्थान है करने से चालक लचीला हो जाता है एवं अधिक मात्रा में धारा वहन कर सकता है। ऑप्शन आपके सामने है, तो इसमें पूछा है कि वो कौन सा धारा वहन कर सकता है। ऑप्शन आपके सामने है इंसुलेशन दिया है, ऑर्बिटिंग दिया है, सर्विंग दिया है और स्ट्रिंग दिया है। ठीक है, स्ट्रैंडिंग दिया है। ठीक है, तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर जो दिया है डी स्ट्रैंडिंग, तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि केबल में उत्पन्न दोषों की जांच करने में प्रयुक्त उपकरण है। ऑप्शन आपके सामने है मल्टीमीटर, मेगर, ऊर्जा मीटर और ये सभी। तो ये उत्पन्न दोषों की जांच करने की बात पूछ रहा है, तो जो दोषों की जांच करने वाला मीटर है उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो उसे हम मेगर मीटर के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो ये हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बल्कनित बिटुमन की उच्च तापमान सहन क्षमता होती है। ऑप्शन आपके सामने है, इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर इसका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, 50 अंश सेल्सियस। ठीक है, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि केबल में वेल्डिंग सतह के ऊपर एक स्थान है की जाती है, तो इसमें क्या की जाती है? ऑप्शन आपके सामने है, आर्मिंग दिया है, सर्विंग दिया है और स्टैंडिंग दिया है और इंसुलेशन। तो इसमें आपका जो राइट आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, आर्मरिंग, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, गट्टा पर्चा की ताप सहन क्षमता होती है। ऑप्शन इसका है न्यूनतम, अधिकतम, स्थिर और इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, न्यूनतम होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि रबर के लिए असत्य कथन का चयन कीजिए। ऑप्शन आपको देखना पड़ेगा। ऑप्शन इसका दिया है कि इसका विशिष्ट प्रतिरोध लगभग सत्रह घाते दस की घाते सत्रह ओम सेंटीमीटर होता है और बी ऑप्शन दे दिया है कि इसकी परावैद्युत सामर्थ्य 300 केबी प्रति सेंटीमीटर होती है और सी ऑप्शन दे दिया है कि इसका अधिकतम सुरक्षित तापमान 60 अंश सेल्सियस होता है और ये डी ऑप्शन दे दिया है कि इस ये उष्मा के शोषण होते हैं। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर इसका सही होगा डी वाला, ये उष्मा के शोषण होते हैं। तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रबर को वल्कनीत करने के लिए मिलाया जाता है। ऑप्शन आपके सामने है, इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर इसका जो सी दिया है सल्फर, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको 25 ही क्वेश्चन बताए जाएंगे, अगले वीडियो में आपको और भी 25 क्वेश्चन प्राप्त होंगे। इसी तरह से आपको एक आध दो पार्ट में पूरे क्वेश्चन को प्रोवाइड किया जाएगा। तो उम्मीद है आपको क्वेश्चन पसंद आए होंगे। पसंद आए हों तो एक लाइक कर दीजिए और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें इसी तरह के वीडियो प्राप्त करने के लिए।